पब्लिक दिवी आपकी आवाब दुकानों को सील करने की कारवाही शुरू कर दी इस दौरान कुछ व्यापारियों ने कोट का इस्टे होने और बैंकर टीम के पास दुकानों का नक्षा नहीं होने का हवाला देकर कारवाही का तीखा विरोद किया व्यापारियों का विरोद्दे कर बैंक की टीम बैक फूट पर आ गई इस दोरान टीम ने दो दुकानों की सील तोड़ी और वापस लोट गई विशाल मेगा मार्ट के स्थित दुकानों में कारवाही के दौरान अफरातफरी का माहौल बना रहा आपको बता दें कि PNB Recovery Agency के आरेम पुनीत ने बताया कि कार्टो डिस्तित विशाल मेगा मार्ट के पास कई दुकानों पर करीब 20 करोड रुपे बैंक की बकायदारी है पंजाब नैसनाल बैंक की दिल्री शाखा की ओर से इन दुकानों को रिकवरी के लिए सर्फ ऐसी एक्ट के अंतरगत नोटिस जारी किया गया है गुड लिविंग फर्मीचर पहले शायर चोड़ भागा विए लोगों के पैसे लेकर भागाता वो भी उसमें क्राय जारे है तुसरे इससे उसका और हमारा विजनिस एक ही है कि अपने रिष्टेजार के साथ मिल करके इस प्रोपरटी को तीन बैंक में दो बैंक की नौलीजी तीसरा बैंक भी खड़ा हुड़ा तीन बैंक में गिर्मी अलगलग विश्टों को पूर एक हिस्ते को तीन जगा गिर्मी रख दिया और उनको चुकता नहीं करा और हम लोग उसे क्राया लेता रहा लगाता और जब बैंक को पैसा नहीं हो ला तो बैंक उसको हिस्से पर अपने पैसे लेने के लिए आया तो यह बता दिया कि जो तुम्हारे पास प्रोपरटी रखी हुई है वो केवल गुड लिविंग वाला हिस्सा रख हुआ है बाग और इसने जो है सारे जैस बैंक बैंक वालों को बुलाया फुलिस को बुलाया और अपने साधी पचास सट गुंडे और बुलाये जिन्होंने हमारे सारे बोर्ट फार तो बुल लिविंग पर नीचल अब अब क्या रहा है तो बैंक वाले भी यहां पर आए उसका नक्षा लेकर आईए प्रॉपर और उस नक्षे के अगवर्डिंग सीरियल वाइस प्रॉपरिटी को सीच करते जाईए आपको पसी लगए जो हिस्सा हमारे पास हम ये चाते हैं बैंक वो हिस्सा हमारे हाँ सेल कर दे या हम से उससे एक राय लिकर रहे बस क्या बैंक वालों के पास तो क्या कोई बेस नहीं था उसके बाद वाबजूद भी आपको इसलिए उन्हें वापस जाना पड़ा